दोस्तों, आखिर ऐसा क्यों किया BFUHS ने, ऐसा क्यों किया बच्चों के साथ खिलवाड़, ये मैं उनसे पूछना चाहता हूँ और ये मैं आपको भी बताना चाहता हूँ। क्या जैसा कि my dear beloved students, Baba Farid University of Health Sciences ने अपना PPMET का पेपर, PPMET 2024 का पेपर 25 तारीख को लिया था, लेकिन उसमें उन्होंने जो इतना बड़ा कारनामा किया है उसके लिए उनको जवाब देना पड़ेगा। सर क्या जवाब देना पड़ेगा? दोस्तों, Baba Farid University of Health Sciences ने पता नहीं क्या सोच के पेपर बना दिया है ना, जिसमें उन्होंने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और Nursing एप्टीट्यूड और इंग्लिश, ये पांचों में से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश तो पूछा, लेकिन इतनी बड़ी गलती करी। क्या करी वाली गलती करी सर कि Nursing एप्टीट्यूड की जगह क्या पूछ दिया, लॉजिकल रीजनिंग पूछ दिया। मैथ्स और लॉजिकल रीजनिंग पूछ के, मैथ्स और लॉजिकल रीजनिंग पूछ के बच्चों के करियर के साथ खिलवाड़ किए। मैथ्स और रीजनिंग का पूछ के बच्चों के साथ खिलवाड़ किया है। आप लोग हमसे पूछ रहे थे कि सर आपने तो Nursing एप्टीट्यूड पढ़ाया लेकिन एक भी क्वेश्चन उसका नहीं आया। My dear beloved students, ये आपके सामने है स्कीम फॉर PPMT 2024। उन्होंने खुद लिखा था कि it consist of physics, chemistry, biology, English, लेकिन हमें क्या पता था, Bhushan Science को भी नहीं पता था और आपको भी नहीं पता था कि Nursing एप्टीट्यूड की जगह मैथ्स और रीजनिंग आने वाला है। My dear students, maths और रीजनिंग आने वाला है my dear students, है ना। अब ये ये जो इतना बड़ा ब्लंडर हुआ है, है ना, इसके लिए जवाबदार कौन है? इसके लिए जवाबदार है Baba Farid University of Health Sciences, ना Bhushan Science ना आप। ये बिल्कुल भी आपकी गलती नहीं थी कि आपने मैं Nursing एप्टीट्यूड आप पढ़ के गए, आपने मैराथन अटेंड करी, उसके बाद भी Nursing एप्टीट्यूड नहीं पूछा, है ना। तो सर अब हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना चाहिए, Baba Farid University of Health Sciences ने एक ये नोटिफिकेशन जारी किया था, बहुत ही रिसेंटली एक नोटिफिकेशन जारी किया था। सर क्या उसमें उन्होंने लिखा है कि सर देखना, इसमें इन्होंने लिखा है कि आपका 25 तारीख को एग्जाम होने वाला है, conduct date of conduct for PPMT 25 तारीख को है और 27 तारीख 27/6 तक आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हो, आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हो लॉगिन आईडी में। तो दोस्त आपको क्या करना है, जाके सर ऑब्जेक्शन लगाना है, वहां जाके आपको क्या करना है, लॉगिन करके ऑब्जेक्शन लगाना है। ऑब्जेक्शन लगाने के अलावा सर अपन क्या कर सकते हैं दोस्तों, ये लड़ाई आपको लड़नी पड़ेगी अपने लिए, ये लड़ाई दोस्तों आपको लड़नी पड़ेगी अपने लिए। आपको इन इस email nursing admission BFUHS at the rate Gmail dot com में हर बच्चे को 20 से 25 मेल करो, थोड़ा परेशान करो Baba Farid University of Health Sciences को। मेरी उन मेरी उनको विनम्र निवेदन है, Baba Farid university of health sciences के कर्मचारियों से मेरी विनम्र निवेदन है कि आप इसका जवाब दें कि आखिर आपने ऐसा क्यों किया, है ना। और ये बात दोस्तों आपको उनको मेल में लिख लिख के बतानी पड़ेगी कि जब आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश और इंग्लिश और Nursing एप्टीट्यूड लिखा था तो क्यों आपने Nursing एप्टीट्यूड क्यों आपने Nursing एप्टीट्यूड नहीं पूछ के मैथ्स और लॉजिकल रीजनिंग पूछा। अगर आपको मैथ्स और लॉजिकल रीजनिंग ही पूछना था तो लिख देते वहाँ पे, हम पढ़ लेते, आप लोग पढ़ लेते, हम आपको पढ़ा देते। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, मैथ्स और लॉजिकल रीजनिंग इंडिया में किसी भी स्टेट के BSc NURSING एग्जाम में नहीं पूछता है, न एम्स पूछता है, एम्स तो सेंट्रल लेवल का एग्जाम है BSc NURSING का, वो भी नहीं पूछता है। तो इन्होंने कैसे पूछ दिया, ये बात आपको जवाब लेना पड़ेगा my dear students, या इस मेल आईडी पे मेल करके। मैं अपने Baba Farid university of health sciences के फरीदकोट में रहने वाले स्टूडेंट्स के हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ, अगर आप फरीदकोट में रहते हैं दोस्तों, आपको BFUHS आपके घर से 10-12 किलोमीटर 20 किलोमीटर भी अगर दूर है तो वहाँ पे जाइए और एप्लीकेशन लिखिए, उसको उनको एप्लीकेशन लिख के दीजिए कि सर आपने ऐसा क्यों किया रिटर्न में। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग फरीदकोट वाले जो रहते हैं उसी उसी सिटी में एप्लीकेशन लिख के ज़्यादा से ज़्यादा उनको थोड़ा सा परेशान करिए आप, तभी आपके लिए ये, तभी आपका जो ये मुद्दा है आप लोगों के लिए फेवर में आएगा। और आपसे अगर ईमेल का जवाब नहीं दे रहे हैं, पर मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ईमेल का जवाब दें। अगर आपका ईमेल का जवाब नहीं दे रहे हैं तो आप इन नंबर्स में भी कॉल करके वो दोस्तों बार बार उनसे इस इस चीज़ का जवाब मांग सकते हैं। अब दोस्तों मेरे हिसाब से अगर मैं आपको बताऊं तो बाबा फरीद के पास तीन चॉइसेस हैं। Baba Farid university of health sciences के पास तीन चॉइसेस हैं। सर क्या दोस्तों 20 के 20 क्वेश्चन, 20 के 20 क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन भी Nursing एप्टीट्यूड का नहीं था। हमने आपको शानदार तरीके से BSc NURSING का Nursing एप्टीट्यूड पढ़ाया, लेकिन एक भी क्वेश्चन Nursing एप्टीट्यूड का नहीं था। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के तो क्वेश्चंस आए हैं हमारे हमारे मैराथन से, लेकिन Nursing एप्टीट्यूड का एक क्वेश्चन भी नहीं था। अब इसके इससे रिलेटेड या तो वो जो 20 क्वेश्चन है, या तो 20 क्वेश्चन क्या कर दें सर, कैंसिल कर दें, है ना, या तो 20 क्वेश्चन के बोनस दे दें, या तो बच, सब बच्चों को 20 क्वेश्चन का क्या मिल जाए सर, बोनस मिल जाए, 20 के 20 क्वेश्चन मिल जाए। इस केस में क्या होगा सर, 20 क्वेश्चन अगर आप कैंसिल करोगे तो क्या हो जाएगा, 80 क्वेश्चन का पेपर हो जाएगा, इसमें से मेरिट लिस्ट बना दें, है ना। लेकिन अगर ये इससे मेरिट लिस्ट नहीं बनती है तो आप आपको बोलना है कि नहीं हम तो 400 नंबर का ही रखेंगे, तो भैया 20 क्वेश्चन का सबको क्या दे दो आप, आप बोनस दे दो। और लास्ट ऑप्शन कि नहीं ये दोनों ये दोनों नहीं हो सकता, उनको ऐसा लगे, मेरे हिसाब से ये मेरा व्यू पॉइंट है, उनको अगर ऐसा लगे कि नहीं इंटीग्रिटी एग्जाम की क्या हुई है, खंडित हुई है, तो आप क्या कर सकते हैं, री एग्जाम करा सकते हैं।
आप क्या कर सकते हैं, री एग्ज़ाम। अब लॉजिस्टिकली दोस्तों सोचे ना तो ये दोनों प्रैक्टिकल ऑप्शंस हैं, ये दोनों क्या है, प्रैक्टिकल ऑप्शन, ये थोड़ा इम्प्रैक्टिकल ऑप्शन है। सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हो इम्प्रैक्टिकल है, हम लोग फिर से एग्जाम दे देंगे। दोस्तों क्या होता है, री एग्जाम कराने में ना यूनिवर्सिटी के ऊपर फाइनेंशियल इश्यूज भी आते हैं, है ना। तो मेरे हिसाब से री एग्जाम नहीं करा के इन दोनों ऑप्शन में से कोई करना चाहिए। पर अगर री एग्जाम होता भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, Bhushan Science आपके साथ खड़ा है, फिर से आपकी प्रिपरेशन करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, है ना। लेकिन आपको आवाज़ उठानी पड़ेगी my dear students, उनको फ़ोन करके ये बात बतानी पड़ेगी, उनको मेल करके ये बात बतानी पड़ेगी। ये जो ये जो मैं निकाला हूँ स्क्रीनशॉट, ये निकाला हूँ उसके ब्रोशर से ही निकाला हूँ दोस्तों, आपके पास भी ब्रोशर अवेलेबल है, उसको खोल के उसके लेटर के साथ आप अटैच कर सकते हो वो पेज, वो पेज आप अटैच कर सकते हो जिसमें ऐसे स्कीम फॉर PPMET लिखा है, जिसमें डेट ऑफ टेस्ट में पाँच की जगह यहाँ पे पच्चीस हुई थी, पाँच की जगह यहाँ पे पच्चीस हुई थी, और यहाँ पे आपने साफ साफ Nursing एप्टीट्यूड लिखा है, तो क्यों आपने मैथ्स और रीजनिंग पूछा, ये आप उनसे जवाब मांग सकते हो दोस्तों। लेकिन लड़ाई आपको लड़नी पड़ेगी दोस्तों, है ना। इसी के साथ दोस्तों मेरा फ़र्ज था आपको ये बात बताना कि nurse Baba Baba Farid university of health sciences sciences ने ये ऐसा ब्लंडर किया है दोस्तों, उन्होंने Nursing एप्टीट्यूड लिख के कुछ और पूछा है। खैर अभी कुछ कहना अभी कुछ कहना संभव नहीं है जब तक Baba university Baba Farid university of health sciences से कोई रिप्लाई नहीं आता है। लेकिन आश्वस्त रहिए दोस्तों, कुछ ना कुछ अच्छा ही होगा, है ना, कुछ ना कुछ अच्छा ही होगा, है ना। तब तक के लिए दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको आपको पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपको थोड़ा सा क्लैरिटी मिली होगी कि आगे अब Baba Farid university of health sciences के कदम क्या होने चाहिए। ऐसे ही ऐसे ही दोस्तों डायनामिक कंटेंट के लिए और सही कंटेंट के लिए देखते रहिए Bhushan Science का यूट्यूब चैनल। तब तक के लिए दोस्तों टाटा बाय बाय, शब्बा खैर, टेक केयर, मिलते हैं।